हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आपके पास है Realme Narzo 70 Turbo 5G, तो इस वीडियो में आपको बताएंगे इस फोन के Top 60+ Hidden Feature को टिप्स एंड ट्रिक बताएंगे आपको इसी वीडियो में। इस फोन के अंदर आपको कमाल के फीचर देखने को मिल जाते हैं और इसमें आपको एआई के भी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, कैसे आप इन्हें यूज कर सकते हैं। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक और डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर मिल जाता है, अपनी स्क्रीन पर अगर ओ ड्रॉ करते हैं तो आपके फ़ोन के अंदर कैमरा ओपन हो जाता है। जैसे हमने ओ ड्रॉ किया, कैमरा ओपन हो जाता है। नेक्स्ट फीचर स्क्रीन पे बी ड्रॉ करेंगे, फ्लैश लाइट ओपन हो जाती है। इसके बाद आप एम ड्रॉ कर देते हैं अपने फ़ोन के अंदर तो आपकी वीडियोज़ ओपन हो जाती हैं। अगर आप इस पर डब्लू ड्रॉ कर देते हैं तो आपके फ़ोन में यूट्यूब ओपन हो जाता है। फिर से आप इस पर अगर ए ड्रॉ कर देते हैं तो आपके फ़ोन में कैलकुलेटर ओपन हो जाता है। ऐसे सारे बहुत सारे फीचर मिलते हैं। इसके बाद जो आपका वॉल्यूम डाउन बटन है, इसे आप लॉन्ग प्रेस रखते हैं तो आपकी टॉर्च ओपन हो जाती है। इस प्रकार से आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। इसी के बाद आपकी स्क्रीन ऑन है, अगर आप पावर बटन डबल प्रेस करते हैं अपने फ़ोन के अंदर ऑफ स्क्रीन पे तो आपके फ़ोन के अंदर कैमरा ओपन हो जाता है। ऐसे बहुत सारे फीचर आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाते हैं, कैसे आप इन्हें यूज कर सकते हैं इसी वीडियो में आपको बताएंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको फीचर मिल जाता है डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक और डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। कैसे आप इसे अपने फ़ोन के अंदर यूज कर सकते हैं, इसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर एक फीचर देखने को मिल जाता है, डिस्प्ले पर होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस रखना। इस साइड के लिए स्वाइप करके मोर पर जाएंगे तो यहाँ आपको मिल जाता है डबल टैप टू लॉक। इस वाले फीचर को आपके फ़ोन में ऑफ होगा, इसे आप ज़रूर से इनेबल कर देंगे। इसके बाद आपके फ़ोन के अंदर ये काम करेगा। इसके बाद आपको इस फ़ोन के अंदर आपको एआई के फीचर मिल जाते हैं, जैसे आपके बैकग्राउंड में से कुछ भी अगर रिमूव करना हो तो कैसे करेंगे। इसके लिए अपनी गैलरी हमने ओपन की है और यहाँ से आप देख सकते हैं हमने अपने फ़ोन के अंदर एक फ़ोटो ले लिया है। इस फोटो में आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में हमारे पास ये टेबल रखी है, जो टेबल है इसे हम यहाँ से रिमूव करने वाले हैं बैकग्राउंड में। इसके लिए आपके फ़ोन के अंदर बस नेट होना ज़रूरी है। तो नेट होना है तो आपके लिए एडिट पे क्लिक करेंगे आप, तो यहाँ से आपको मिल जाता है ए आई इरेजर। ए आई इरेजर पे जाने के बाद यहाँ से आप देख सकते हैं उसको सिर्फ आपको अंडरलाइन कर देना है जिसे आपको रिमूव करना हो, और आप थोड़ी देर वेट करेंगे, यहाँ से रिकग्नाइजेशन कर रहा है, थोड़ा सा वेट करेंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं बैकग्राउंड से हमने जो सेट किया था, हमारा जो कंबल हमने आधा सेट किया था तो कंबल पर से भी हमारा हट गया है और जो टेबल थी हमारे बैकग्राउंड में वो भी हमारा हट चुका है। सेव करने के लिए डन पे क्लिक करेंगे और आपके फ़ोन में ये सेव हो जाता है। अब आप सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से पूछ रहा है रिप्लेस या कॉपी, तो हम इसे कॉपी पे सेट करेंगे तो हमारे फ़ोन में कॉपी भी आ जाएगी अपनी फ़ोन के अंदर और जो टेबल वाला फोटो वो ये है और हमारे देख सकते हैं। तो इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर आप इसे यूज कर सकते हैं। इसी के साथ अपने इसमें एक फीचर मिल जाए, इसमें आपको एक, एक फीचर और मिल जाता है। इस पर अगर आप लॉन्ग प्रेस रखते हैं तो अपने सॉरी तो इसके बाद आपको यहाँ से अपने किसी भी इमेज पर अगर आपको शेयर करना हो तो कहीं आप इसे लॉन्ग प्रेस रखते हैं और इसे अपने फ़ोन के अंदर इस पर सेट ले जा सकते हैं। कहीं भी आपको अगर सॉरी एक साइड सेट नहीं करना है हमें, इस पर हम क्लिक करते हैं, ओके। इसे अगर आपको शेयर करना हो तो यहाँ से आप इस पर लॉन्ग प्रेस रखेंगे और इसे कहीं भी ले आके आप शेयर कर सकते हैं। जैसे अपने फ़ोन के अंदर स्नैपचैट है, अपने फ़ोन के अंदर फोटोज़ में ले जाना है, व्हाट्सअप में ले जाना है, जहाँ भी आपको चाहते हैं इसे सेट करना है या किसी को शेयर करना है तो आप डायरेक्ट ईजिली आप कहीं भी ले जाके इसे शेयर कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर। फ़ोटोज़ को कहीं भी ले जा सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर। इस प्रकार से ये एआई फीचर की मदद से अपने फ़ोन के अंदर आपसे यूज कर सकते हैं। इस प्रकार से आपसे सेट कर देंगे अपने फ़ोन के अंदर।
इसके बाद आपको और फीचर देखने को मिल जाते हैं अपने फ़ोन के अंदर। ए इसमें आपको ए आई जेस्चर भी देखने को मिल जाता है, जिसे आप कैसे यूज करेंगे। तो आपको ए आर जेस्चर यूज करने के लिए फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाएंगे, हमें मिलेगा स्पेशल फीचर। इसमें जाने के बाद आपको यहाँ मिल जाता है स्मार्ट सेंसिंग। इसमें जाएंगे, यहाँ मिलता है आपको एयर जेस्चर। इस पर जाएंगे, इसे आप यहाँ से ऑन कर देंगे। तो इसे ऑन करने के बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर एयर जेस्चर को ऑन कर सकती है। इसके बाद आपको सेकंड आप देख सकते हैं, इस प्रकार से एयर को इन आप जेस्चर कर सकते हैं। ये सिर्फ दो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में सपोर्ट करता है, जैसे कि आपको फेसबुक और यूट्यूब पे आपके लिए फ़ोन में काम करेगा, ताकि इस प्रकार से आप स्क्रॉल करके अपने फ़ोन में आप रील ईजिली देख सकते हैं या फिर शॉर्ट देख सकते हैं। नेक्स्ट फीचर मिल जाता है डबल टैप टू स्कैन। इसे क्या है, इसे ऑन कर देंगे, एग्री कर देंगे और आप इसे बैक में अगर डबल टैप करेंगे तो अपने फ़ोन के अंदर सिर्फ आपको क्यू आर कोड पर वर्क करता है, ये ईजिली आपके फ़ोन में काम नहीं करता। जैसे ये देख सकते हैं, इस पर जाके सेट कर सकते हैं, जी पे, फ़ोन पे, पेटीएम, इन पे ही आपके फ़ोन के लिए काम करेगा ये। इसके बाद बैक आ जाएंगे, यहाँ मिल जाता है अपने फ़ोन के अंदर glance to lower rings volume, इसे भी अपने फ़ोन के अंदर वॉल्यूम की सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है, ए आई असिस्टेंट आपको मिल जाता है, इस पर जाएंगे, इसे आप यहाँ से ऑन कर देंगे। इसे आपको कैसे एक्टिवेट करना है, two finger press and open screen पर, उसके बाद आप इसे यूज कर देंगे। इस प्रकार से देख सकते हैं, वन फिंगर से प्रेस रखना है या वन थंब से सेट कर सकते हैं, तब आप इसे यूज कर सकते हैं। वन फिंगर से भी आप इसे यूज कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर, और टू फिंगर से भी आप इसे सेट कर देंगे। इसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर ए आई जेस्चर एक्टिवेट हो जाता है, इसे आप यूज कर सकते हैं। यहाँ से आपको ए आई स्मार्ट लूप मिल जाता है, इसे ऑन कर देंगे अपने फ़ोन के अंदर। इसके बाद आप किसी भी फ़ोटो को ईजिली आप इसे शेयर कर सकते हैं कहीं पर। बैक आ जाएंगे, इसी में आपको एक फीचर मिल जाता है स्मार्ट साइड बार, जो कि हमने ऑन कर दिया है। इसे ऑन करने के बाद आपको एक साइड बार देखने को मिल जाता है, जिसे आप शॉर्टकट में यूज कर सकते हैं। इसमें से कोई भी एप्लीकेशन कहीं भी, भी आप डायरेक्ट से एक्सेस कर सकते हैं अपनी हब स्क्रीन पे। इसे आप मिनिमाइज भी बोल सकते हैं या फिर मिनी विंडो भी आप इसे बोल सकते हैं। इस प्रकार से इसे आप यूज कर सकते हैं, कहीं भी लेफ्ट राइट साइड कर देंगे। इस पर अगर आप डबल टैप कर देंगे तो आप इसे ईजिली रिमूव कर सकते हैं। इस प्रकार से आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर। इसी में आपको अपने फ़ोन के अंदर किड मोड देखने को मिल जाता है और रेडिंग मोड भी आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, इसे आप ईजिली यूज कर सकते हैं। इसके बाद आपको कुछ स्मार्ट फीचर यूज करने के लिए एडिशनल सेटिंग में जाना है। अब यहाँ से आपको एक फीचर देखने को मिल जाता है अपने फ़ोन के अंदर, यार यहाँ मिल जाता है जेस्चर एंड मोशन। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो मिलेगा स्क्रीन ऑफ जेस्चर। इसे आप यहाँ से स्क्रीन ऑफ जेस्चर को ऑन करेंगे। अब यहाँ मिल जाता है आपको double tap to wake screen, इसे ऑन करने के बाद डबल टैप स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर मिल जाता है draw and O open camera. अपनी ऑफ स्क्रीन पर अगर आप ओ ड्रॉ करेंगे कैमरा ओपन हो जाएगा, वी ड्रॉ करेंगे तो फ्लैश लाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप ए, ए ड्रॉ करेंगे तो आपके फ़ोन के अंदर कैलकुलेटर भी ओपन हो जाता है। इसके लिए आप कोई भी ऐप सेट कर सकते हैं। एम पे अपने फ़ोन के अंदर वीडियोज ओपन हो जाती हैं, डब्ल्यू पे आपके फ़ोन में यूट्यूब ओपन हो जाता है। अभी आपके फ़ोन में कैसे वर्क करता है, जैसे आपकी स्क्रीन ऑफ है, इस पर अगर आप ओ ड्रॉ कर देते हैं अपने फ़ोन के अंदर यहाँ से, तो आपके फ़ोन में कैमरा ओपन हो जाता है।
ऑफ स्क्रीन पर अगर वी ड्रॉ करेंगे फ्लैश लाइट आपकी ओपन हो जाती है, और आप एम ड्रॉ कर देंगे तो आपके फ़ोन में वीडियोज ओपन हो जाती है। यहाँ से आप डब्लू ड्रॉ कर देंगे, फ़ोन के अंदर अपने डब्लू ड्रॉ करेंगे तो आपके फ़ोन में यूट्यूब ओपन हो जाता है। इसके बाद आप यहाँ से अगर ए ड्रॉ कर देते हैं तो कैलकुलेटर ओपन हो जाता है। ये सारे फीचर आप स्मार्ट तरीके से अपने फ़ोन के अंदर अपने यूज कर सकते हैं। फिर से आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद एक स्टेप बैक करेंगे। अब यहाँ आपको और कुछ जेस्चर देखने के लिए मिल जाते हैं अपने फ़ोन के अंदर, जैसे कि आपको मिल जाता है swipe down three finger to screenshot. Three finger से स्वाइप डाउन करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट फीचर मिल जाता है touch and hold with three finger to take screenshot. Three finger press and hold रखेंगे स्क्रीनशॉट आ जाएगा, लेकिन अभी नहीं आ रहा है। इसे ऑन करेंगे, three finger press and hold रखेंगे तो आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर स्क्रीनशॉट आ जाता है। इसे अपने हिसाब से आप सेट करके हाफ स्क्रीन या फिर लॉन्ग स्क्रीन का चाहिए वो सेट कर लेंगे। नेक्स्ट फीचर मिल जाता है turn off torch with volume button. अपनी टॉर्च को वॉल्यूम बटन से भी सेट कर देंगे, लेकिन ये ऑफ स्क्रीन पर काम करेगा, आपके फ़ोन में लॉक लगा होगा तब। नेक्स्ट फीचर मिल जाता है raise to wake. Raise to wake से क्या होता है, जैसे आपका फ़ोन कहीं टेबल पर रखा है और जब भी आप उसे उठाएंगे बिना कोई बटन प्रेस कर भी आपकी स्क्रीन ऑन हो जाती है, तो आप उस पर कोई नोटिफिकेशन मैसेज आप मिस नहीं करें। नीचे आ जाएंगे लिफ्ट टू ईयर आंसर। इससे क्या होता है, आपको अपनी कॉल को आंसर कर सकते हैं बिना कोई बटन प्रेस करे हुए। सिर्फ आपको फ़ोन को उठाना और कान के पास तक ले जाना, आपकी कॉल ऑटोमेटिक आंसर हो जाती है। नेक्स्ट फीचर मिल जाता है flip to mute incoming call. अगर आपके पास कोई कॉल आ रही है आप उसे फ्लिप कर देंगे अपने फ़ोन को, नहीं उल्टा कर देंगे तो आपकी बैक कॉल म्यूट हो जाती है। तो इस प्रकार से इन सारी सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद आपको इसी में एक फीचर देखने को मिल जाता है वन हैंड मोड। इसे आप इनेबल कर देंगे। वन हैंड मोड आपको कैसे यूज करना है, या बटन पे आपको वन हैंड मोड इनेबल नहीं होगा, तो इसके लिए आपको पहले बटन हाइड करने होंगे। बटन हाइड करने के लिए इसी में मिल जाता है सिस्टम नेविगेशन। यहाँ से आपको थ्री बटन की जगह जिस तरह पे क्लिक करें तो आपके बटन हाइड हो जाएंगे। अब इजीली अपने फ़ोन के अंदर आप वन हैंड मोड सेट कर सकते हैं। वन हैंड मोड पे जाएंगे, इसे वहाँ से हमने ऑन कर दिया। अब ये जिस तरह पे काम करता है, वन फिंगर से स्वाइप डाउन करेंगे तो नीचे फ़ोन आ जाता है वन हैंड मोड पे। फुल हैंड मोड पे यूज करना है, फुल हैंड मोड पे यूज कर सकते हैं। इस प्रकार से यूज करेंगे अपने फ़ोन के अंदर। इसी के बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर एक बटन ऑप्शन मिल जाता है एसेटिव वॉल। इसे यहाँ से ऑन कर देंगे तो आपकी स्क्रीन पे एक वॉल आ जाती है। इसे क्या है, एक बार टैप करेंगे तो बैक आ जाएंगे, डबल टैप करेंगे तो रिसेंट टास्क में आ जाएंगे। आप टैप एंड होल्ड रखते हैं तो होम स्क्रीन पर आ जाते हैं। अगर ये बॉल आपको चाहिए तो इसे यूज कर सकते हैं, नहीं भी चाहिए तो सिंपली आप यहाँ से जाके इसे ऑफ कर देंगे अपने फ़ोन के अंदर। इस प्रकार से आपसे सेट कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है। अब आपको नेक्स्ट फीचर बताते हैं अपने फ़ोन के अंदर, जो आपकी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो हमारे एप्लीकेशन आप देख रहे हैं, इनका साइज़ कम ज़्यादा करना हो, शेप चेंज करनी हो, इनका स्टाइल चेंज करना हो तो कैसे करेंगे। तो इनका शेप और स्टाइल चेंज करने के लिए डिस्प्ले पर टू फिंगर से पिंच इन करेंगे, यहाँ मिलेगा आइकन। आइकन्स पर जाने के बाद यहाँ से आप इनकी अलग अलग शेप चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप से सेट करेंगे। और स्टाइल चाहिए तो यहाँ से जाके यूज कर सकते हैं, अलग अलग स्टाइल में इन्हें यूज कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आपको अच्छा लगता हो वो आप यहाँ से जाने के बाद इन्हें सेट कर देंगे। नीचे आपको इनका नेम, आइकॉन का साइज कम ज़्यादा करना हो वो कर सकती हैं, इनका फोर्स बैकग्राउंड कम ज़्यादा करना कर सकती हैं, नेम आप इनका साइज चेंज कर सकते हैं नेम का, और इसे हम अप्लाई कर देंगे। इस प्रकार से इनका साइज चेंज कर सकते हैं।
इसी के बाद आपको एक फीचर देखने को मिल जाता है आइकॉन पुल डाउन जेस्चर, जिसे आप यहाँ से इसे इनेबल करने के लिए आपको सिंगल हैंड से उसे यूज कर सकते हैं। पिंचन करेंगे, मोर पे जाएंगे तो हमें मिलेगा आइकॉन पुल डाउन जेस्चर, इसे आप यहाँ से इनेबल कर देंगे। इसे इनेबल करने के बाद आप सिंगल हैंड से अपने फ़ोन को यूज कर सकते हैं। जो भी एप्लीकेशन आपको यूज करना हो सिर्फ उसी पर ले जाके छोड़ देना है आपको। इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर सिंगल हैंड से अपने फ़ोन को यूज कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर। इस प्रकार से जो भी एप्लीकेशन आपको यूज करना हो सिंगल हैंड से आप जाके यूज कर सकते हैं, जिसे हम बोलते हैं आइकॉन पुल डाउन जेस्चर। इसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर नेक्स्ट फीचर के लिए फिर से फ़ोन की सेटिंग में जाना है। अब आपको जाना है फ़ोन की वॉलपेपर एंड स्टाइल, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आपको अपने फ़ोन के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर मिल जाता है, जिसे आप यहाँ से यूज कर देंगे। इसी के बाद आपको फ़ॉन्ट स्टाइल यहाँ देखने को मिल जाते हैं, जिन्हें आप यहाँ से चेंज कर देंगे। यहाँ आपको मिल जाता है कलर। कलर पर जाएंगे तो जो ऊपर से आपको ब्लू कलर देखने को मिल जाता है, इसकी जो आप कोई भी कलर ईजिली अपने फ़ोन में चेंज कर सकते हैं। अब आपको ग्रीन कलर आ जाता है। वापस से वही कलर चाहिए तो फिर से कैजुअल पर क्लिक करेंगे, आपका कलर वापस आ जाता है। यहाँ से आपको मिल जाता है क्विक सेटिंग। क्विक सेटिंग में आप इन्हें चेंज कर सकते हैं। ऊपर ये सारे आपको इस स्क्वायर में मिल जाती हैं। इसके बाद आपको यहाँ से इन्हें सर्कल में करना हो तो यहाँ से आप सर्कल में कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर। तो सारे आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाते हैं। अब आपके सर्कल में आ जाते हैं ये। यहीं से आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन मिल जाते हैं, जिन्हें आप यहाँ से अपने यहाँ से चेंज कर सकते हैं। बैक करेंगे, एच लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, जबकि जो कि आपकी कॉल नोटिफिकेशन पे आपके फ़ोन में वर्क करती है। तीन कलर मिल जाते हैं, जो भी आपको ये अच्छा लगता है उसे आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। अब आपको एक फीचर देखने को मिल जाता है अपने फ़ोन के अंदर। यहाँ से आपको मिल जाता है अपने फ़ोन के अंदर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार। इस पर जाएंगे, स्टेटस बार में जाएंगे तो यहाँ से अपने फ़ोन के अंदर बैटरी परसेंटेज को आप शो कर सकते हैं। थर्टी एट परसेंट है, यहीं से ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से आपको बैटरी नहीं दिख रही होगी, परसेंटेज दिख रही है, तो बैटरी स्टाइल आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार से बैटरी स्टाइल भी आप चेंज कर सकते हैं। इंटरनेट स्पीड यहाँ से शो कर सकते हैं, ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। इसमें आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है ऐप्स। ऐप्स पे जाएंगे तो यहाँ से आपको अगर डॉल ऐप करना है तो ऐप क्लोनर का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से जाने के बाद किसी का भी आप डॉल ऐप बना सकते हैं। जैसे हम यहाँ से फेसबुक का डॉल ऐप क्रिएट कर देते हैं तो फेसबुक के डॉल अकाउंट आ जाते हैं। इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर आप फेसबुक के दो अकाउंट भी अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर एक फीचर बताते हैं अपने फ़ोन के अंदर। इसमें आपको अपने फ़ोन के अंदर अगर किसी का भी नोटिफिकेशन ऑन ऑफ करना है, किसी ऐप्स का ऑफ करना हो तो कैसे करेंगे। किसी ऐप्स का अगर नोटिफिकेशन ऑफ करना हो तो सेटिंग में जाएंगे, नोटिफिकेशन में जाने के बाद यहाँ आपको नीचे आ जाना है। तो यहाँ से आपको सारे एप्लीकेशन आप देखने को मिल जाते हैं। जिसका भी नोटिफिकेशन आपको ऑफ करना हो तो सिंपली ऐप्स पे जाएंगे, यहाँ से आपको उसको ऑफ कर देंगे, ऑन नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो इस प्रकार से नोटिफिकेशन सेटिंग अपने फ़ोन में आप कर सकती हैं। इसी के साथ आपको अपने फ़ोन के अंदर यहाँ से आपको फीचर देखने को मिल जाता है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी। इसमें जाएंगे तो यहाँ से स्क्रीन लॉक सेट कर सकते हैं। अगर किसी भी एप्लीकेशन को लॉक करना हो तो यहाँ आके एप्लीकेशन लॉक और एप्लीकेशन हाइड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर ये सारी सेटिंग कर सकते हैं। तो ये थी हमारे फ़ोन की टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं आपसे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।